कल दीपावली का दिन था। आप सबको पता है कि दीपावली के दिन खुशियों का दिन होता है, क्योंकि उस दिन बुराई पे अच्छाई की जीत हुई थी। लोग उस दिन अपने घरों में पूजा पाठ करते हैं और मिठाइयाँ बांटते हैं, लेकिन raigarh शहर में दीपावली की मध्य रात्रि को दो परिवारों में खूनी संघर्ष हो गया था, जिसमें कुछ लोग बुरी तरह से घायल हो गए थे, जिनका इलाज चल रहा है। इस वक्त हम खड़े हैं raigarh शहर के sanskar school के पास। मेरे पीछे आप देख सकते हैं, यहाँ sanskar school है और ये sanskar school का रोड बोला जाता है इसे। यहाँ हम इस वक्त क्यों खड़े हैं, क्योंकि यहाँ पे दीपावली के मध्य रात्रि को दो परिवारों के बीच में कुछ बात को लेकर कहा सुनी हो गई थी और वो कहा सुनी बढ़ते बढ़ते खूनी संघर्ष में बदल गया। आपको यहाँ की पूरी स्थिति बताएंगे कि घटना क्या था, क्या हुआ था, इस बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे और लोगों से बात करने का प्रयास भी करेंगे कि ये घटना पूरा क्या था, किस तरह से ये बात बढ़ते बढ़ते इतना बढ़ गया, क्या मामला था।
मैं भीकमपुरा का हूँ, मेरा मौसी का लड़का है और मेरे को पता चला कि तीन बजे रात का ऐसा ऐसा घटना हो गया है, उसका सिर को बहुत मार दिया है बोले। तो वहाँ से मेरे छोटे भाई को मैं बोला तू जा बोला, वहीं से मेरे छोटे भाई तीन बजे रात के निकल के आ गए हैं और उसके बाद उसको अस्पताल लेकर गए हैं। जब मेरे को पता चला कि मेरा छोटा भाई बोला कि उसका डेथ हो गया है रायपुर में संस्कार अस्पताल में बोला आज हो मेरे को, तो मैं घर से तुरंत निकल आया।
आज? अच्छा।
तो मेरे को इतना है, जो आरोपी हैं उसको शासन से, सरकार से, पुलिस से निवेदन है कि उसका कड़ी से कड़ी सजा मिलना चाहिए।
ये ये जो झगड़ा हुआ था आपस में दोनों परिवार, क्या पड़ोसी है दोनों परिवार?
पड़ोसी हैं,
आसपास रहते हैं, झगड़ा झगड़ा कहाँ से शुरू हुआ था?
आसपास रख। उसको तो मेरे को मालूम नहीं है, मैं दूसरे गांव का हूँ।
जी।
मेरे को खबर चला कि ऐसा ऐसा घटना हो गया है, उसके बाद मैं आया हूँ। लेकिन मेरा भाई का जो घटना हुआ है, उसका सिर को लगा है, उसका छाती को लगा है और उसके बाद ऐसा घटना किया है कि पूरा जान तक ले दिए हैं। उसके लिए
अ, जैसे कि अ, बता रहे हैं इन्होंने कि किस तरह से अ, बुरी तरह से अ, मारपीट हुई यहाँ पे, इतना खूनी संघर्ष इतना आगे बढ़ गया कि एक व्यक्ति की मौत हो गई। ये दुर्भाग्यजनक है कि दीपावली के दिन किसी व्यक्ति की अ, मौत हो जाती है, ये अपने में एक दुर्भाग्य है। अ, बताएंगे कि मामला अ, कैसे बढ़ा, क्या हुआ था?
मैं नहीं जान रहा हूँ सर, मैं ग्यारह बजे शोर पाया हूँ।
हाँ हाँ।
भीखमपुरा का रहने वाला हूँ, मकर ध्वज है मेरा नाम। ये मेरे नाना का लड़का था।
यहाँ यहाँ कोई है इस मोहल्ले के जो अ, बताएंगे? बताया जा रहा है कि बीती रात को इसी स्थान पर मारपीट हुई थी और इस मारपीट में एक व्यक्ति बुरी तरह से घायल हो गया था, जिसके सर पे गंभीर चोट आई थी, जिसे जिसका इलाज रायपुर के अस्पताल में चल रहा था और आज ऐसी सूचना मिल रही है कि उस व्यक्ति की मौत हो गई है इलाज के दौरान। यही वो स्थान है जहाँ पे झगड़ा हुआ था। आप ये देख रहे हैं, ये जो है ये पूरा खून दिखाई दे रहा है कि किस तरह से खून यहाँ पूरा चारों तरफ बिखरा पड़ा हुआ है। ये गली है, इस गली में ही दोनों परिवार रहते हैं साथ में। और किसी जब हमने पता किया तो पता चला कि छोटी सी किसी बात को लेकर के पहले झगड़ा जो है वो बच्चों के बीच में था, फिर बढ़ते बढ़ते धीरे धीरे ये झगड़ा बड़ों तक पहुंच गया और ये झगड़ा इतना आगे बढ़ा कि खूनी संघर्ष में बदल गया और एक व्यक्ति की मौत हो गई। अ, बताएंगे झगड़ा कैसे बढ़ा?
यहाँ झगड़ा मार पिटान से बढ़ गया।
शुरुआत कहाँ से हुई?
शुरुआत यहीं से हुआ, इन लोग पहले झगड़ा चालू किए पहले रहा ऐसे बातें बात में हुआ बस।
किस बात को लेकर झगड़ा हुआ? बात बात को पहले ऐसा सूचना मिल रहा है कि बच्चों का झगड़ा था और शायद कुछ जुआ को लेकर ये शुरुआत हुई थी, ऐसा कुछ सूचना मिल
हाँ हाँ। उसमें मैं नहीं जानते थे ना, जुआ वाले बात में नहीं जान रहा हूँ।
हाँ।
मतलब इन लोग पहले शुरुआत मार का इन लोग किए मेरे सारा छोटे से।
नहीं, बच्चों से झगड़ा लड़ाई था, बच्चों बच्चों का, फिर इसमें बड़े कैसे शामिल हो गए?
हाँ बड़े बड़े छोटे छोटे तो उन लोग पहले मार पिटान किए हैं ना।
छुड़ाने गए थे कोई?
हाँ छुड़ा रहे थे बहुत जने, हम लोग सब छुड़ा रहे थे तो भी इन लोग पहले मार पिटान किए।
बच्चों की लड़ाई थी ये, धीरे धीरे ये बड़ों तक पहुंच गई।
मैं बता रही हूँ एक मिनट सुनिए।
हाँ जी।
वहाँ से जब ना लड़ाई हुआ है वहाँ पास तो शायद उसके सिर में लग गए है तो फिर मेरा भाई आया है बड़ा वाला जो अभी देहांत हो गया है वो भाई आया है।
हाँ।
उसके बाद ना गाड़ी को निकाला है ताकि मैं उसको हॉस्पिटल ले जाऊँ बोलकर। फिर रवि को बोला कि चल हॉस्पिटल ले जाऊंगा बोला है तो वो बोला है कि नहीं जाऊंगा बोला है। यहाँ गाड़ी लाकर जस्ट खड़ा किया है फिर उसको मारने के लिए पकड़ लिए हैं लड़के लोग।
हम्म, शुरुआत कहाँ से हुआ लड़ाई का?
शुरुआत मेरा छोटा जो भाई है ना वो उधर से आ रहा था शायद उसको गाली दिया तो एक थप्पड़ मारे फिर उसके साथ जितना भी लड़का थे ना उसको मार मारने के लिए लग गए।
हम्म।
फिर मेरा भाई ऐसे करके किया ना उसका चूड़ा यहाँ को लग गया बस वहीं से शुरू हुआ है। फिर ना यहाँ से वो मेरा जो भाई है गाड़ी को लेकर गया है उसको हॉस्पिटल ले जाऊंगा बोलकर फिर यहाँ उसको पकड़ लिए हैं मारने के लिए।
अच्छा, जो झगड़ा हुआ जिनसे वो एक ही एक ही पास रहते हैं दोनों परिवार, एक ही पास रहते हैं?
हाँ फिर इसको छुड़ा कर हाँ हाँ अगल बगल रहते हैं।
अच्छा। अ, देख सकते हैं दोनों जो परिवार हैं जिनसे जिनके बीच झगड़ा हुआ है वो एक ही पास रहते हैं और इस तरह के जो सिरफिरे हैं जो उन पे पुलिस किस तरह से क्या कार्रवाई करेगी, किस तरह से लगाम लगाएगी कि जो सिरफिरे हैं वो इस तरह के जो कार्य हैं, जो खूनी संघर्ष है वो ना करें। देखेंगे कि पुलिस किस तरह से इस पे क्या कार्रवाई करती है। आपसे फिर मुलाकात होगी।
लाठी से भी मारे हैं और ईंट से भी मारे हैं।
नमस्कार।